नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके स्वर विज्ञान के नाइन्थ सेशन में। जब आप अपने स्वर के प्रभाव को समझ लेते हैं और उसको अवलोकन कर लेते हैं, साथ ही सक्रिय नाड़ी के अनुसार चलने का अभ्यास कर लेते हैं, तो आप अन्य साधनाओं को भी अपना सकते हैं, ताकि आप हर रोज का कार्य आसानी से कर सकें, यथासंभव सफलता पा सकें। स्वर विज्ञान कुछ सजेशन देता है जिनको हमें डेली अपनाने चाहिए। आज हम उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं बिस्तर से उठने के बाद क्या करें। तो आपको क्या करना है, आपको देखना है कि आपका कौन सा स्वर उस समय एक्टिव है। तो ये जानना है कि आपका स्वर कौन सा एक्टिव है, कैसे जानना है, तो आप हमारे स्वर योग के सेशन टू को देख सकते हैं। वहाँ पे हमने कुछ आसान मेथड बताए हैं जिनके तहत आप जान सकते हो कि आपका कौन सा स्वर उस समय एक्टिव है। उसके बाद आपको क्या करना है, जब आपने ये मालूम कर लिया कि आपकी कौन सी नाड़ी एक्टिव है, तो आपको क्या करना है, जो भी नाड़ी एक्टिव है, माना कि आपकी दाहिनी नास एक्टिव है, तो आपको क्या करना है, अपने दाहिने हाथ को लेना है और अपने दाहिने गाल पर और नासिका छिद्र को महसूस करते हुए उस पर घुमाना है और आपको अपने हाथ को महसूस करना है। तो जो भी नाड़ी आपकी एक्टिव है उस तरफ के हाथ को उसी तरफ के गाल और नासिका छिद्र से आपको टच करना है और उसे फील करना है। आप एक मिनट या तीस सेकंड के लिए इसे कर सकते हो। उसके बाद बिस्तर से उतरते समय जो भी सक्रिय नाड़ी है उस साइड का पैर पहले टच होना चाहिए। जैसे अगर दाहिनी नास का सक्रिय है, दाहिनी पैर पहले जमीन से टच होना चाहिए, उसके बाद बायां पैर टच होना चाहिए। इस बात का आप ध्यान रखें। अगर पिंगला नाड़ी मतलब सूर्य नाड़ी, राइट नोस्ट्रिल, दाहिनी नास का, तो आपको क्या करना है, दाएँ पैर से चलना शुरू करें, खास करके पूर्व या उत्तर दिशा की ओर। अगर ईड़ा नाड़ी, चंद्र नाड़ी, बाईं नास का, तो बाएँ पैर से चलना शुरू करें, खास करके पश्चिम या दक्षिण दिशा की ओर। आप इन चीजों को ध्यान रखें। अगर पिंगला नाड़ी सक्रिय है तो दाएँ पैर से चलना शुरू करना है, खास करके पूर्व या उत्तर दिशा की ओर। अगर ईड़ा नाड़ी सक्रिय है तो बाएँ पैर से चलना शुरू करना है, खास करके पश्चिम और दक्षिण दिशा की ओर। ये आपको बहुत ध्यान रखने की जरूरत है, क्योंकि ये आपको सबसे पहले उठते ही इस प्रैक्टिस को करना है। तो आप सोने से पहले इसको अच्छी तरह से समझ के सोएँ, जिससे सुबह उठते समय आपको ये याद रहे। अगर आप कोई नया काम शुरू करना चाहते हो तो कोशिश करें कि उस समय आपका चंद्र स्वर प्रबल हो, क्योंकि आपको उस समय मेंटल एनर्जी की बहुत ज़रूरत है, क्रिएटिव एनर्जी की बहुत ज़रूरत है कि आप समझ सको कि इस नए कार्य को आप किस तरह से करोगे और इसमें कौन-कौन सी चीज़ों को आपको ज़रूरी है लगाने की। तो उस समय आप मेंटल कामनेस की आपको ज़रूरत है। नहाने के समय क्या करें, ठंडे पानी से स्नान करने से पहले यह सुनिश्चित कर लें कि पिंगला नाड़ी सक्रिय, पिंगला नाड़ी सूर्य नाड़ी है जो हमारी बॉडी में हीट प्रोड्यूस करती है। अगर उस समय हम अपने ठंडे पानी से नहाएँगे तो क्या होगा, हमारी बॉडी का टेम्परेचर आसानी से मेंटेन रहेगा। सेम चीज अगर आप गर्म पानी से स्नान कर रहे हैं, ईड़ा नाड़ी उस समय हमें सक्रिय होनी चाहिए, जिससे कि बॉडी का टेम्परेचर आसानी से मेंटेन है, क्योंकि ईड़ा नाड़ी क्या करती है, बॉडी को कूल करती है, और गर्म पानी से नहाएँगे तो बॉडी टेम्परेचर आसानी से मेंटेन हो जाएगा।
भोजन के समय क्या करें? सूर्य स्वर चलते समय अगर आप गर्म, तीखा, खट्टा और तेली भोजन करते हैं तो आपके शरीर के अंदर गर्मी बढ़ेगी, क्योंकि सूर्य स्वर चल रहा है तो ऑलरेडी आपके शरीर में गर्मी तो है ही, तो उस समय एसिडिटी हो सकती है। इसलिए जितने भी गर्म पदार्थ खाने हैं, तीखे खाने हैं, खट्टे खाने हैं, उनको हमें चंद्र स्वर के प्रभाव के दौरान ही खाना चाहिए। उसी तरह से जितने भी ठंडे दही है, बर्फ है, कोल्ड ड्रिंक वगैरह है, वो हमें चंद्र स्वर के दौरान नहीं लेनी चाहिए, हमें उनसे परहेज करना चाहिए, क्योंकि चंद्र स्वर में हमें गर्म चीज़ों का सेवन करना चाहिए जो बॉडी में हीट प्रोड्यूस करें। सूर्य स्वर में हमें वो चीज़ें खानी चाहिए जो बॉडी में ठंडक दें। यात्रा शुरू करने के समय क्या करें? आपको क्या करना है, यात्रा शुरू करने से पहले आप कहीं भी बाहर जा रहे हो तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो भी आपके घर का मेन गेट है उससे निकलने से पहले जो भी आपकी नाड़ी एक्टिव है उस साइड का पैर आप सबसे पहले बाहर रखें। जैसे अगर आपकी दाहिनी नास का एक्टिव है तो सबसे पहले आपको दाहिना पैर बाहर रखना है मेन गेट से, फिर आपको बायां पैर रखना है, उसके बाद आप चल के कहीं भी जा सकते हो। ये आपको ध्यान रखना है। अगर आप किसी से मित्रतापूर्वक बातचीत करना चाहते हो, खासकर जिस व्यक्ति से थोड़ी अनबन मनमुटाव आपका रहता हो, आपको क्या करना है, उनके पास जाते समय जो भी आपकी सक्रिय नाड़ी है उस वाले पैर को आपको पहले रखना है और दूसरे पैर को पीछे रखना है। जैसे अगर दाहिनी नास का एक्टिव है तो दाहिने पैर को पहले रखना है, बाएं पैर को बाद में। तो दाहिने पैर को आगे रखते हुए बाएं पैर को पीछे रखते हुए इस तरह से आपको चलते हुए उनके पास जाना है। अब आपको क्या करना है, आपको उनसे बातचीत करने से पहले ध्यान रखें कि आपकी इनएक्टिव नाड़ी उनकी तरफ थोड़ी सी ज्यादा हो। आप देख सकते हो अगर वो चेयर पे बैठे तो आपको चेयर पे आगे बैठना, थोड़ी सी आप अपनी क्या कर सकते हो, गर्दन को थोड़ा सा एक डिग्री टिल्ट करके आप अपनी इनएक्टिव नाड़ी उस तरफ कर सकते हो। ज्यादा ना करें जिससे कि ऑकवर्ड लगे, थोड़ी सी मामूली सी करें जिससे कि इनएक्टिव नाड़ी उनकी तरफ थोड़ी सी ज्यादा दिखे। उसके बाद आप बातचीत करना शुरू करें। उसी तरह से अगर आप किसी को ऑर्डर दे रहे हो, आपको कोई काम कराना है, तो आपको क्या करना है, जो एक्टिव नाड़ी है वो आप उनकी तरफ रखें थोड़ी सी, और उसके बाद आप ऑर्डर दें। अगर आपकी दाहिनी नास का एक्टिव है तो आपको क्या करना है, दाहिनी नास का उनकी तरफ थोड़ी सी करके रखें, थोड़ा सा डिग्री का एंगल बनाएं, ज्यादा नहीं। एक चीज का ध्यान रखें, जब भी आप कोई चीज ले रहे हो या दे रहे हो तो जो भी नाड़ी एक्टिव है उस साइड के हाथ का यूज करें लेने और देने के लिए। माना कि आपकी बाईं नाड़ी एक्टिव है तो आपको क्या करना है, बाएं हाथ को यूज करना है देने के लिए और लेने के लिए। Thank you very much, please like and subscribe. मिलते हैं आपको आने वाली नई वीडियो में कुछ नए मेथड्स के साथ, कुछ नए एक्सपीरियंस के साथ, कुछ नए पहलुओं के साथ।